ये गाइस स्वागत है आपका इस वीडियो में मैंने छोटी जर्णी देख गाइस मैंने थर्ड रो की सीट से निकाल दिया जिससे इसका बूट इस पेस सबसे जादा हो जाता है 625 लीटर का क्योंकि मुझे जादा लगेज ले जाना है तो मैंने इसलिए ये सीटे निकाल दि और मैंने स्टार्ट होते ही ट्रिप भी जिरो कर दीती और अभी तक हम चल चुके हैं आठ किलो मीटर चलिए बने रही है और मैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊ हुआ कि माइलेज का इशू जैसे सब कार ओनर्स को आ रहा है कि किसी को 11-12 का एवरेज आ रहा है और किसी क देखने के लिए मिलता है 18-19 का तो मैं बताऊ ओकार कितनी स्पार्टिकल है गति केपीबल है और मेन बात हम स्टार्ट करेंगे कि माइलेज और एवरेज में क्या परके चाहिए था कंपनी जो क्लेम करती है और गिने एक डिया जाता है मतलब कि हाइवे पे चला रहे हैं तो मिक्स कंडिशन होती है एवरेज के अंदर आपने देखा होगा कि आपने स्कूल में पढ़ा होगा कि इतने बच्चे इतने गलास में तो पर्टिकुलर वह एवरेज निकाली जाती है तो एवरेज में सारी सिच्वेशन आ जाती है तो एवरेज जो निकलती है हम जो लोग नि गाड़ी का जो नोने वाला है रोट से वो टारे होुत होने वाला है क्यangए जो टच करेगा सरफेस वो टारे की तुर करेगा गाडी तो टार प्रेशर अच्छा होगा और गर्मियों में क्या है कि टार expand हो जाते हैं उसमें जो एर होती है उसके वज़े से वह expand हो जाते हैं इसे related मेने एक video बनाई थी वह description में है कि हमें गर्मीओं में nitrogen use करनी चाए अपने tire में क्यों करनी चाहिए और क्यों नहीं करनी चाहिए उसकी वो description में अब आते हम अपने point पे कि tire pressure हमारा अच्छा होना चाहिए tire pressure अच्छा रहेगा तो mileage और average जो भी आप निकाल रहे हैं वो best आएगी क्योंकि गाड़ी को struggle नहीं करना पड़ेगा और pressure कम रहेगा तो गाड़ी पे load पड़ेगा गाड़ी को खीचना पड़ेगा और गाड़ी हम पहुंज गये बच्चे गाड़ी से उतार रहे हैं इसको हम प्तार दिया हम उतारने वाले हैं और गाड़ी काफी दिनों के राद गाओ जाओ तो सब लोग भाहर आ जाते हैं रिसीव करने के लिए कि इतने दुनों में बच्चे आए फिर गाड़ी समें एंज्जोई करने के लिए धावे पे लसी पीने के लिए अपने गाइस अपने दोस्तों के साथ अब फिर मैं निकल गया है वापिस अपने घर दिल्ली गाइस अगर आप चाहतें कि आपकी इस दिख गाड़ी कोई सी भी हो तो उसके लिए टैप रेशर का बहुत ज़्यादा धियान रखिए एक्सलेशन, कलचिंग, इंजिन, स्पीड आने वाली वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरस्टेड होने वाली है मैंने एक छोटी जन्नी ते तरी दिल्ली से शामली की, इसमें मैं फैमली के साथ जा रहा था, मैं वापिस अपने दिल्ली अपने घर जा रहा हूँ, जिसमें मारे पास काफी लगेश था, हमने थाड़ रो बिल्कुल खाली कर दी थी, और माइलेज मेरे पास बहुत का, नेक्ट वीडियो में गाइस में आपको बताओं कि आप चार पॉइंट फॉलो कर रिखे कैसे अपनी अवरेज को निकाल सकते हैं, दिल्ली से जब गाड़ी चलानी स्टार्ट करी थी मैंने तो मीटर में शोग हो रहा था, इकिस सो पैंटिस क्लो मेटर और गाड़ी भी अच्छी हो तो आप एवरेज बहुत अच्छी निकाल सकते हैं,